हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लोपी नाका नंबर एक मंडोर इलाके में रेलवे पट्रियों के पांस पैदल भागते वे पकड़ा गया चोरी के साथ ही उसके फरारी का एक और केस बनाया गया है पुलिस वारा अपरादी को तुरंद पकड़े जाने पर पुलिस कमिशनर ने मंडोर थाना अधिकारी वे दो कॉंस्टेबलों को पुरुसकार प्रदान कर सम्मानित भी किया वहीं उसके भागने के दोरान लापरवाही पर रतने पर विभाग्य अनुश्यासात्मक कारवाई भी शुरू की गई है डीसीपी पूर्व धर्मेंदर सिंग यादव ने बताया कि नागाउच जिले के खिवज़त हाना अंतरगत पांचला निवासी रामराज जाट को बाइक चोरी के एक केस में पकड़ा गया था वो पुलिस अपी रक्षा से न्याएक अपी रक्षा में भेजा गया था लेकिन उसकी COVID-19 की जाच रिपोर्ट आनी बागी थी इस पर उसे महामंदिर थाने की हवालात में रखा गया मंगरबार सुभा करीब पॉने पाच बजे वो शौच के लिए निवरुत होने गया साथी संतरी श्रबन कुमार भी था तब रामराज ने मौका पाकर संतरी को धक्का दे दिया और थाने से भाग निकला संतरी ने शोर मचाया तब अन्य थाना स्ताफ भी उसके पीछे लग गया उसके फरारी के सूचना उच्च दिकारी और पुलिस नियंदरन कक्ष को दी गई और शहर में नाकाबंदी करवाए गई वो भागते हुए मंदोर इलाके में रेल पटरियों की तरफ पैदल चला गया था तब मंदोर पुलिस थाने के सामने लगे CCTV कैमरों के फुटेज में वो रेल पटरियों पर जाते दिखाई गया इस पर मंदोर थाना अधिकारी दिलिप खदाफ पॉंस्टेपल हरी नारायन एवं विश्ना राम ने उसका पीछा किया करीब डेड़ किलोमीटर तक पीछा कर उसे पकड़ लिया गया इसके बाद उसे महामंदर पुलिस को सुबूत रखिया गया और फरारी का एक अन्य केस भी बनाया गया पुलिस आयूक तो जोस मोहन ने मुल्जिम को पकड़ने में त्वरीद कारवाई में खुश होकर अपने कारयाले में मंडोर थाना अधिकारी दिलिप खदाफ पॉंस्टेबर हरी नारायन एवं विश्नराम को प्रशस्ती बत्र एवं नगति नाम देकर पुरस्कुरूत किया जागरुक टीवी के लिए जोधपुर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट